जन्माश्टमी के मौके पर भोग के लिए विशेश तोर से बनाए जाने वाली धनिये की पंचरी खाने में तो स्वादिष्ट होती ही है, सेहत के लिए भी उतनी ही फायदे मंद होती है अगर आपको नहीं पता तो अभी जान लीजिए इसके ये 5 बहतरीन फायदे पहला, धनिया को घी में सेक कर मिश्री के साथ मिलाकर बनाए जाने वाली ये पंचरी दिमागी तरावट, मस्तिश के संबंधी समस्याओं के लिए बेहत पायदे मंद है और ये दिमाग को ठंडा रख कर उसकी कारिक शम्ता को बढ़ाती है दूसरा, गठिया के मरीजों के लिए धनिया की पंचरी बेहत पायदे मंद है रोजाना इस पंचरी का सेवन जल्द ही आपको गठिया से निजात दिलाने में मदद करेगा दीसरा है, आँखों के लिए ये बेहत पायदे मंद है आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए नियमेत रूप से पंजरी का सेवन करना बहुत लाबदायक है इससे आँखे स्वस्थ रहती है चौथा, चक्कर आने की समस्या के लिए धनिया की पंजरी एक राम बारनी लाच है अगर आपको चक्कर आने की समस्या हो तो रोजाना इस पंजरी को चबा चबा कर खाएं और फिर असर देखें पाचवा पाचन के लिए धनिया चबाना बेहत लाब दायक है ये पाचन तंद को बेहतर करने के साथ साथ गैस और अपच जैसी समस्याओं से नजात दिलाता है